सुप्रभात विद्यार्थियों, कल हमने पढ़ा कि हमारे शरीर में लाल रक्त कणिकाओं का क्या कार्य है और आज हम पढ़ेंगे कि हमारे शरीर में सफ़ेद रक्त कण और बिंबाणु क्या करते हैं, इनका क्या कार्य होता है। ठीक है, तो चलिए। दीदी बोली, सफ़ेद कण वास्तव में हमारे शरीर के वीर सिपाही हैं। जब रोगाणु शरीर पर धावा बोलने की कोशिश करते हैं तो सफ़ेद कण उनसे डटकर मुकाबला करते हैं और जहाँ जहाँ तक संभव हो पाता है रोगाणुओं को शरीर को भीतर घर नहीं करने देते। बस संक्षेप में यूँ मान लो कि ये बहुत से रोगों से हमारी रक्षा करते हैं। तो अब डॉक्टर दीदी अनिल को बता रही हैं कि हमारे शरीर में जो सफ़ेद रक्त कण होते हैं उनका क्या कार्य है। तो जिस प्रकार सिपाही बॉर्डर पर लड़ते हैं और उसको उस दुश्मनों को अंदर प्रवेश नहीं करने देते, ठीक इसी तरीके से हमारे शरीर में सफ़ेद रक्त कण जो हैं वो एक वीर सिपाही का ही कार्य करते हैं, जो कि हमारे शरीर में जो रोगाणु होते हैं, जब रोगाणु शरीर पर धावा बोलने की कोशिश करते हैं, यानी जब रोगाणु शरीर के अंदर घुसकर हमें हमें बीमार करने की कोशिश करते हैं, तो ऐसे में वो उन, उनका सामना डट कर करते हैं और जब तक हो सके ये जो सफ़ेद रक्त कण है वो ही उनसे लड़ते हैं और हमें जल्दी से हमें रोगग्रस्त नहीं होने देते, रोगों से हमारी रक्षा करते हैं। और बिंबाणु का काम है चोट लगने पर रक्त जमाव क्रिया में मदद करना। रक्त के तरल भाग प्लाज्मा में एक विशेष किस्म की प्रोटीन होती है जो रक्त वाहिका की कटी कट, कटी फटी दीवार में मकड़ी के जाले के समान एक जाला बुन बुन देती है। बिंबाणु इस जाल जाले से चिप, चिपक जाते हैं और इस तरह दीवार में आई दरार भर जाती है, जिससे रक्त बाहर निकलना बंद हो जाता है। तो बच्चों, जैसे आपको चोट लग जाती है तो क्या होता है, लगातार खून बहने लगता है। तो जो ये बिंबाणु हैं, यानी कि जिनका रंग ही नहीं होता, ऐसे जो बिंबाणु हैं, रंग रंगहीन जो रक्त कण हैं जिन्हें हम बिंबाणु कहते हैं, वो चोट लगने पर जो खून बहने लगता है उसको बंद करने में उनका कार्य होता है, उनका कार्य होता है उसको उसका रक्त जमाव में आ, मदद करना। ठीक है, क्योंकि हमारे रक्त के अंदर एक विशेष प्रकार का जो तरल भाग होता है, हमने शुरू में पढ़ा था कि रक्त के दो भाग होते हैं मुख्य रूप से, और एक होता है तरल भाग जिसे प्लाज्मा कहते हैं। तो ये क्या है, रक्त के तरल भाग प्लाज्मा में एक विशेष किस्म का प्रोटीन होता है जिसे जिससे रक्तवाहिका की, रक्तवाहिका यानी जिस जो हमारी शरीर में रक्त वाहिकाएँ होती हैं, जिनके अंदर जो नसें होती हैं, जिनके अंदर रक्त बह रहा होता है, वो कहता है कि उस उन जो रक्त वाहिकाएँ हैं उनकी, उनमें एक जैसे मकड़ी जाले को बुनती है ना, ठीक उसी तरीके से वैसा ही वो कार्य करती हैं और उसमें रक्त जमाव में यानी कि रक्त को जमने में जब रक्त बह रहा होता है तो यही जो प्लाज्मा है और बिंबाणु जो हैं वही रक्षा करते हैं जिससे कि मदद करते हैं जिससे कि खून रुक जाता है। बिंबाणु इस जाले से चिपक जाते हैं और इस तरह दीवार में आई दरार भर जाती है जिससे रक्त बाहर निकलना बंद हो जाता है। और ये बिंबाणु ही हैं जो कि रक्त बहने, बहता है जब तो उसको रोकने में हमारी मदद करते हैं क्योंकि ये जो इसमें विशेष विशेष प्रकार का जो प्रोटीन होता है वो उस उसकी जो हमारी जो शरीर की ऊपर की परत होती है ना, जो छिल जाती है तो उसके चारों तरफ़ जो वाउंड के चारों तरफ़ का हिस्सा होता है, वहाँ पर वो एक उस दीवार के साथ चिपक जाती है और उसमें उसको, उसमें रक्त आने से उसको बंद करती है ताकि रक्त रिसना जो है वो बंद हो जाए। अनिल बोला, दीदी, लेकिन घाव गहरा हो तब तो खून बहता ही चला जाता है। हाँ, ऐसे समय में उस व्यक्ति को जल्दी से डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए। ज़रूरत समझने पर ऐसी स्थिति से निपटने के लिए कुछ टांके भी लगा लगाने पड़ सकते हैं, किंतु डॉक्टर के पास पहुँचने तक के समय में चोट के स्थान पर कसकर साफ कपड़ा बाँध देना चाहिए। दबाव पड़ने से रक्त बहना बंद हो जाता है, जो इस व्यक्ति के लिए काफ़ी लाभप्रदाय, लाभप्रद सिद्ध हो सकता है। किंतु अगर बहुत अधिक रक्त बह जाए तो उसे रक्त बढ़ाने, चढ़ाने की ज़रूरत भी पड़ सकती है, दीदी ने समझाते हुए कहा। अब दीदी बता रही हैं कि जब किसी बच्चे को चोट लग जाती है तो फ़र्स्ट एड के रूप में क्या करना चाहिए। फ़र्स्ट एड का क्या मतलब होता है कि जब तक आपने, जब तक आप डॉक्टर के पास पहुँचते हैं उससे पहले का ट्रीटमेंट, यानी कि जब तक आप डॉक्टर के पास पहुँचे उससे पहले कुछ तो फ़र्स्ट एड देंगे ना, जिससे कि ब्लड जो है वो अगर लगातार बह रहा है तो वो रुक जाए, ठीक है। तो वो फ़र्स्ट एड क्या है, कहते हैं कि जिस जगह से चोट, जिस जगह पर चोट लगी है और ब्लड बह रहा है उसमें क्या करो, कस के साफ कपड़ा बाँध दो और उससे क्या होगा, दबाव पड़ने से रक्त का बहना कम हो जाएगा। और अच्छा, और ऐसा व्यक्ति जिसकी चोट जिसे गहरी लगी हो, जिसमें बहुत अधिक रक्त स्राव हो रहा हो, यानी रक्त बह रहा हो, तो ऐसे में क्या होता है कि ऐसे व्यक्ति के लिए तो ये फर्स्ट एड जो है बहुत ही लाभप्रद सिद्ध होता है, क्योंकि हो सकता है उसका इतना अधिक ब्लड बह जाए कि उसे खून चढ़ाने की भी ज़रूरत पड़े। तो अनिल ने कहा, क्या ऐसे समय में किसी भी व्यक्ति का खून काम आ सकता है? तो अब ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है कि क्या किसी भी व्यक्ति को किसी भी ब्लड ग्रुप का ब्लड दे सकते हैं? तो डॉक्टर दीदी क्या बता रही हैं, अनिल, हर किसी का रक्त एक सा नहीं होता, तो कुछ विशेष गुणों के आधार पर रक्त को चार वर्गों में बांटा गया है। ज़रूरत पड़, ज़रूरतमंद व्यक्ति के रक्त समूह की जांच करने के बाद उसे उसी रक्त समूह का रक्त चढ़ाया जाता है। तो अब क्या बता रही हैं डॉक्टर दीदी कि अगर मान लीजिए किसी को चोट लग गई और गहरी चोट लगी, अब जैसे एक्सीडेंट वगैरह हो जाता है, बहुत गहरी चोट आती है, तो ऐसे में क्या होता है कि रक्त देना पड़ता है, यानी रक्त डोनेट करना होता है। तो अब कह रहे हैं कि क्या कोई भी व्यक्ति किसी भी व्यक्ति को ब्लड दे सकता है? अनिल ने ऐसा पूछा है। तो नहीं, ऐसा ऐसा क्यों नहीं है बेटा, क्योंकि जिस हमारा जो ब्लड है ना उसको चार मुख्य मुख्य भागों में बांटा गया है और जो जैसे मान लीजिए ए पॉजिटिव है तो ए पॉजिटिव वाला व्यक्ति ही उसको ब्लड दे सकता है। ठीक है, ऐसा नहीं होता कि किसी भी समूह का रक्त समूह का व्यक्ति किसी भी रक्त समूह वाले को ब्लड दे दे, ऐसा नहीं होता। सेम ब्लड ग्रुप वाले को ही हम ब्लड दे सकते हैं। लेकिन ज़रूरत के समय उस रक्त समूह का कोई व्यक्ति मिले ही नहीं, तब अब क्या कह रहे हैं कि अब अनिल एक अगला क्वेश्चन पूछ रहा है। इसके प्रश्न जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और क्यूरियोसिटी है, बहुत ज़्यादा जानने की इच्छा है। तो अब अनिल पूछ रहा है कि क्या सभी जो रक्त समूह है, मान लीजिए किसी व्यक्ति का को बहुत गहरी चोट लगी है और बहुत ज़्यादा रक्तस्राव हो रहा है, तो ऐसे में आ, उसके ब्लड का अगर उसका रक्त समूह, उसका ब्लड ग्रुप जो है वो ना मिले, उसके ब्लड ग्रुप का ब्लड ना मिले तो क्या करना है? तो ऐसी आपात स्थिति में, आपात स्थिति मतलब इमरजेंसी टाइम में क्या किया जाए के लिए ही ब्लड बैंक बनाए गए हैं। अतः प्राय हर बड़े अस्पताल में इस तरह के बैंक होते हैं जहाँ सभी प्रकार के रक्त समूहों का रक्त तैयार रखा जाता है। अब क्या कह रहे हैं कि आ, ऐसी इमरजेंसी के लिए कि हो सकता है कभी किसी का, अब ज़रूरी तो नहीं है बेटे कि हर ब्लड ग्रुप का व्यक्ति मिल जाए एट ए टाइम, तो वैसे कॉल करने पे कहीं ना कहीं से उसका इंतज़ाम किया जा सकता है, लेकिन एट ए टाइम तो बहुत मुश्किल होता है कि इमरजेंसी में क्या किया जाए। तो कहता है ऐसी इमरजेंसी के लिए ही ब्लड बैंक बनाए गए हैं। तो और ये जो है हर बड़े, लगभग सभी बड़े अस्पतालों में ब्लड बैंक होते हैं, जहाँ सभी प्रकार के बल जो रक्त समूहों का रक्त है वो इकट्ठा करके रखा जाता है। तो किंतु इन ब्लड ब्लड बैंकों में रक्त का भंडार सुरक्षित रहे, इसके लिए आवश्यक है कि हम समय समय पर रक्तदान करते रहें, दीदी ने कहा। अब दीदी समझा रही हैं कि ऐसी इमरजेंसी की जो स्थिति आ जाती है, ऐसी आपात स्थिति जब आ जाती है तो इससे बचने के लिए ज़रूरी है कि हमारे ब्लड बैंक में समय समय पर ब्लड पहुंचता रहे। अगर इमरजेंसी के लिए हमने ब्लड सुरक्षित नहीं रखा तो क्या होगा, किसी भी व्यक्ति की मौत भी हो सकती है। तो इसलिए डॉक्टर दीदी ने कहा कि हमें जो है रक्तदान समय समय पर करते रहना चाहिए। ठीक है, आगे देखिए।
क्या मैं भी रक्त रक्तदान कर सकता हूँ? अनिल ने पूछा। अब अनिल क्या क्वेश्चन पुट कर रहा है? वो कह रहा है कि क्योंकि वो एक बच्चा है और फिर भी वो पूछ रहा है कि क्या मैं रक्तदान कर सकता हूँ? नहीं, तुम बहुत छोटे हो, अठारह वर्ष से अधिक उम्र के स्वस्थ व्यक्ति ही रक्तदान कर सकते हैं। तो अनिल को अनिल ने जब डॉक्टर दीदी से पूछा कि मैं भी रक्तदान कर सकता हूँ तो डॉक्टर दीदी ने बताया कि नहीं, अठारह वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्ति ही रक्तदान कर सकते हैं और कहा कि स्वस्थ व्यक्ति स्वस्थ व्यक्ति क्यों कहा बेटा? क्योंकि मान लीजिए जो व्यक्ति रक्तदान कर रहा है उसे मान लीजिए शुगर है तो उसके रक्त के माध्यम से जिसको वो रक्त दिया जाएगा, उसके अंदर भी शुगर की वो बीमारी जो है वो चली जाएगी। ठीक है, रक्त के थ्रू चली जाएगी ना बेटा। तो स्वस्थ व्यक्ति इसीलिए कहा गया, जब भी हम ब्लड डोनेट करने जाते हैं तो वो हमसे पूछते हैं कि हाँ भाई आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कोई बीमारी तो नहीं है, पहले कभी आपको पहले ब्लड चढ़ा है, किस लिए चढ़ा है, क्या प्रॉब्लम है, क्या आपको शुगर है, क्या आपको बीपी की प्रॉब्लम है, इस तरीके से डॉक्टर्स जो हैं पहले वो प्रश्न पूछते हैं हमसे, ठीक है। एक समय में उनसे लगभग 300 मिलीलीटर रक्त लिया जाता है। प्राय यह समझा जाता है कि रक्त कर, दान करने से कमजोरी आ जाएगी, किंतु यह विचार बिल्कुल निराधार है। हमारा शरीर इतना रक्त तो कुछ ही दिनों में बना लेता है। वैसे भी शरीर में लगभग पाँच लीटर खून होता है। इससे इसमें ये यदि कुछ रक्त किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति के लिए जीवन दान बन जाए तो इससे बड़ी बात क्या होगी, दीदी समझाते हुए बोली। अब दीदी बहुत महत्वपूर्ण बातें बता रही हैं कि एक समय में कितना रक्त जो है वो दिया जा सकता है, यानी कितना रक्तदान किया जा सकता है। तो एक समय में 300 मिलीलीटर रक्तदान किया जा सकता है। और बहुत से लोग ये सोचते हैं कि जब हम ब्लड डोनेट करते हैं, जब हम रक्तदान करते हैं तो शायद कमज़ोरी आ जाती है, लेकिन ये बात सही नहीं है। अगर आपने कभी देखा हो अपने पेरेंट्स के साथ जाकर, क्योंकि आप तो अभी छोटे हैं, हो सकता है आपके पेरेंट्स कभी रक्तदान के लिए गए हों, तो बेटा क्या होता है जब रक्तदान के लिए उसको व्यक्ति को लिटाया जाता है तो उसके हाथ में एक बॉल दे दी जाती है ताकि वो हाथ हिलाता रहे और हमारी रक्त वाहिकाएँ जो हैं वो चलती रहें। और फिर जब वो रक्तदान करके उठते हैं, यानी जब उन्हें उन्होंने 300 मिलीलीटर रक्त दे दिया, उसके बाद जब वे खड़े होते हैं तो उन्हें दूध वगैरह दिया जाता है, दूध, आंवला, फ्रूट्स, ये चीज़ दी जाती है। बस उसके बाद वो आराम से जा सकते हैं। कई बार होता है कुछ एक केसेस में कि कई बार रक्तदान करने के बाद एक बार चक्कर सा महसूस होता है, लेकिन आमतौर पर ऐसा नहीं होता। तो कभी-कभी किसी एक केस में हो सकता है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता। तो ये बात जो है निराधार है कि रक्तदान करने से कमज़ोरी आ जाती है, ठीक है। और इतना जितना हमने ब्लड दिया ये तो कुछ ही दिनों में बन जाता है। हमारे शरीर में कितना ब्लड होता है? लगभग पाँच लीटर खून होता है। तो इसमें से अगर थोड़ा सा 300 मिलीलीटर अगर हमने किसी ज़रूरतमंद को दे दिया और उसकी उसको जीवन दान दिया तो इससे बढ़िया बात और क्या हो सकती है, ठीक है।
फिर तो बड़ा होने पर मैं नियमित रूप से रक्तदान किया करूँगा। तो फिर अनिल ने क्या कहा कि जब मैं बड़ा हो जाऊँगा तो मैं भी रक्तदान करूँगा। उसको उससे प्रेरणा मिली कि जब डॉक्टर दीदी ने बताया कि आपके शरीर में पाँच लीटर खून होता है और उसमें से अगर हम 300 मिलीलीटर खून किसी ज़रूरतमंद को देकर उसकी जान बचा बचा लेते हैं तो इससे अच्छा काम और क्या हो सकता है। तो अनिल को उससे प्रेरणा मिली और उसने कहा कि जब मैं बड़ा हो जाऊँगा तो मैं भी नियम, नियमित रूप से क्या करूँगा, ब्लड दिया करूँगा। शाबाश अनिल, डॉक्टर दीदी ने अनिल की पीठ ठोकते हुए कहा। तो बेटे ये जो पाठ था इससे हमें बहुत सारी रक्त के विषय में जानकारी मिली कि ब्लड में कौन कौन से कण होते हैं, रक्त में कौन कौन से कि, कितने तरीके के कण होते हैं और क्या आ, हमारे शरीर में रक्त की कमी होने से क्या कौन सा रोग हो सकता है और अगर होता है तो उसको कैसे आ, उसको उस उसके लिए क्या क्या उपाय करने चाहिए, ठीक है। और हमें खाना खाने से पहले क्या करना चाहिए, हाथ धोने चाहिए। मैंने आपको बताया था कि रक्त और रक्तदान जो है वो कैसे किया जा सकता है, किस उम्र में रक्तदान किया जा सकता है और रक्तदान जो है जब करते हैं तो किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और रक्तदान जब हम करते हैं तो क्या हम सभी ब्लड ग्रुप के लोगों को, कोई भी व्यक्ति किसी भी ब्लड ग्रुप के लोग को, आदमी को या व्यक्ति को रक्तदान कर सकता है। ये सब चीज़ें हमने पढ़ी जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, जो हमारे जीवन में बहुत काम आएँगी आगे, ठीक है। तो इस पाठ को बहुत अच्छे से पढ़ना बेटा, ये साइंस में भी आता है आपका चैप्टर, तो आपको काफ़ी नॉलेज मिलेगी इससे, तो आपने बहुत ध्यान से पढ़ना है। और ये क्वेश्चन बहुत कम बनाए हैं मैंने, बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं आपके पेपर में, बहुत कुछ इसमें से आ सकता है, इसलिए बेटे पूरी थोरो रीडिंग करनी है और साथ-साथ इसको, इसके प्रश्न उत्तर आप लिखते चले जाइए। आज भी मैं आपको कुछ प्रश्न दे रही हूँ, उनके उत्तर भी आपने लिखने हैं। और बेटे इसका पोर्टफोलियो जो रहेगा इसमें बहुत सारे मुहावरे भी यूज़ हुए हैं बेटे, जैसे था दस्तक देना था, धावा बोलना था, घर करना, पीठ ठोकना, ये सब क्या है, मुहावरे हैं। तो आप ऊपर हेडिंग लिख सकते हैं, पाठ में आए मुहावरों का, पाठ में आए मुहावरे, ठीक है, या पाठ में प्रयोग किए गए मुहावरे, और नीचे फिर इनका आप अर्थ भी लिखेंगे, मुहावरा भी लिखेंगे, अर्थ भी लिखेंगे और उससे एक वाक्य भी बनाएंगे, ठीक है। समझ में आ गया बेटा? या फिर जो मैंने ब्लैक बोर्ड पे फर्स्ट डे बनाया हुआ था आप उसमें से भी कुछ बना सकते हैं। समझ आ गया बेटा? ठीक है, धन्यवाद बेटे।